जब भी मौसम चेंज होता है तो एक दिक्कत जो हर छोटे, बड़े या बुज़ुर्ग मरीज़ को परेशान करती है वो है गला ख़राब होना, गले में खराश होना या सोर थ्रोट होना, जिसे मेडिकल भाषा में एक्यूट फैरिंजाइटिस कहते हैं। और गला ख़राब होने पर सबसे कॉमन घरेलू उपाय जो सब करते हैं वो है गुनगुने पानी में नमक डालकर उसके गरारे करना। पर क्या आप जानते हैं कि हर गला ख़राब होने पर गरारे नहीं करने चाहिए? जी हाँ, गरारे नहीं करने चाहिए। आज मैं आपको दो ऐसी सिचुएशंस बताने जा रहा हूं जिससे आपको मेरी बात अच्छे से समझ आ जाएगी। अगर किसी का गला ख़राब है, यानी कि गले में खराश है, दर्द है, खाना, पानी या थूक निगलने में भी दर्द हो रहा है, तो आप बेझिझक गुनगुने पानी के गरारे कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका गला ख़राब है जिसमें आपको गले में दर्द, खाना, पानी निगलने में दर्द के साथ आवाज़ ख़राब हो गई है या आवाज़ बैठ गई है, तो कभी भी गरारे बिल्कुल ना करें। गला ख़राब होने के साथ जब आवाज़ बैठ जाती है तो इस कंडीशन को एक्यूट laryngitis कहते हैं। और एक्यूट laryngitis में आवाज़ को या बोल सकते हैं Vocal cords को आराम देने की सख्त ज़रूरत होती है। गरारे करने से हम Vocal cords को और भी ज़्यादा एक्सर्शन करा रहे हैं, जबकि एक्यूट laryngitis में आवाज़ को रेस्ट की ज़रूरत होती है, जिसे वॉइस रेस्ट कहा जाता है। मरीज़ जितना कम बोलेगा और आवाज़ को या Vocal cords को आराम देगा, उतनी जल्दी उसका गला और आवाज़ दोनों ठीक होंगे। लेकिन अगर मरीज़ एक्यूट laryngitis में बोलता रहेगा और गरारे करता रहेगा तो आवाज़ परमानेंटली ख़राब होने का खतरा बहुत बढ़ जाता है।